गुद्मानिं इस्टूरेंट, आयाम कलतना जैन, फॉर्मार पर्वेंट है सेकर्टी स्कूल नाम, हम मैं आपकी इंग्लिश की टीचर हूँ, राज में आपको फर्स्ट इंग्लिश का जो चैप्टर है, क्लास एक इंगी में, फर्स्ट चैप्टर हमारा है, अदर्दर पोएम, वो एक्स्प्रिम करने जारे हूँ, अगर आपके पस अब भुख है, तो आप उपने भुख ओपन कीजिए, और साथ आप में उसको समझते जाए, और अगर आपके पस भुख नहीं है, तो जो वीडियो में इमेज आए है, आप उसको दिनान से देखिए, और समझ हारने के लिए क्या करना चाहिए, और सेकेंड है, वाट शुड वी डू तो चेंज अवर फेलर इंटू सक्सेस, मींस हमें अपनी असफलताओं को किस तरह सी सफलताओं में बदरना चाहिए, अब पोएम के स्टेंजा में हम समझेंगे, फर्स्टेंजा में आपको बताया है यानि हमें हमेशा लगता है ना कि अगर हमसे कोई मिस्टेक हो गई है, तो हम उस मिस्टेक को सुधारे हैं और उसको सुधारने के लिए हमें दूसरा मौका मिले, to make fresh beginning, french means वैसे तो होता है ताजा, लेकिन यहाँ पर fresh का मिनिंग है नई, beginning means शुरुवात, हमें कोई भी काम, जैसे हमसे गलत हो गया है तो उसको सुधारने के लिए एक नई शुरुवात जरूर करनी चाहिए, a chance to blot out our mistake, वो मौका जो हमें मिले, जिससे हम अपनी गलतियों को सुधार सके, and change failure into winning, और अपने जो failure हैं सफलता हैं, उनको सफलताओं में बदल सके, means इस पूरी पोयम के स जो फर्स स्टेंजा है, उसमें ये बताया आपको कि हा, हमें किस तरह से अपनी असफलताओं को सफलताओं में बदलना चाहिए, येस, हमारा नेक्स स्टेंजा है, it does not take a new day to make a brand new start, means हमें नए चीज की शुरुवात करने के लिए किसी नए दिन की जरुरत नहीं है, हम वहीं से to make a brand new start, एक नए start के लिए, उसके लिए हमारे लिए जरूरी है, it only takes a deep desire, केवल एक इच्छा जो हमारे अंदर हो, गहरा इसे, to try with all our hearts, हमारी पूरे दिल से, कि चाने चीए, कि जो चीज हम से गलत हो गई हम उनको सही कर सके, और उसके लिए किसी नए दिन की शुरुवात की जरुरत नहीं है, हम जिस जगे हैं, वहीं से उसकी शुरुवात कर सकते, to live a little better and to be always forgiving, इसके लिए जरूरी है, हम अपनी जो भी चीज़े little bitter, better, जो भी थोड़ा सा अच्छा सोचे, थोड़ा सा, हम यह सोचे कि to be and to be always forgiving, हम हमेशा, and to add a little sunshine, और जीवन में छोटी सी little sunshine में इस छोटी सी सूरच की किरन रखें, जैसे कि जो हमारी आशा है, to the world in which we are living, उस दुनिया में, जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, उस दुनिया में हम अपने आपको इस तरीके से आगे बढ़ाएं कि हम लोगों को माफ करते हुए, और अपनी गल्तियों से सीख लेते हुए आगे बढ़ सकें, और इसी का नेक्स स्टेंजा, so never give up in despair, and think you are through, for there always tomorrow, and the hope of starting anew, यानि, so never give up, disappear, यानि हमें कभी भी निराश नहीं होना चाहिए, and think, और विचार करना चाहिए, कि मागे की और बढ़ सकते हैं, for there always a tomorrow, हमेशा एक कल होता है, जो हमारे लिए नया कुछ न कुछ लेकर आता है, and the hope of starting anew, और जो यही आशा है, वो एक नई शुरुवात करने के लिए हमें प्रेरित करती है, यानि all over this poem में आप पो यह समझाया गया है, कि किसी भी इंसान को another chance अपने जीवन में जरूर मिलना चाहिए, और उसे जो another chance मिल रहा है, यानि दूसरा जो मौका मिल रहा है, उस मौके को हमें कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए, और उसको आगे बढ़ना देगी, और इसी के साथ इस poem के जो writer है, उसका नाम में आपको बता रही हूँ, जो कि नीचे poem में आपको देख भी रहा है, Helen Steiner Rice ने यह poem लिखिये, Helen Steiner Rice, जब आप poem को पढ़ें, तो poem के poet का नाम भी जरूर ध्यान रखें, क्योंकि अकसर question answer में यह पूछा जाता है, तो students, आज अपना यह chapter, जो first poem था, Another Chance, जिसे Helen Steiner Rice ने लिखा है, यह आपको पढ़ना है, और इसको समझना है, कर हम इसके question answer पढ़ेंगे, और समझेंगे,